मधोपुर में क्या गंगा पार लगा पाएंगे भाजपा की नईया भगवापाटी को अपने भीतर की चुनोतियों से भी होना पड़ेगा दो चार राशपलिवार का पूरा समर्थन नहीं मिला तो पढ़ सकता है भारी नमशकार आज़ात सिपाही विसेश में आपका स्वागत है मैं हूँ राकेश सिंग जहरखंड का सियासी महौल मधोपुर विधान सभा सीट पर 17 अपरेल को होने वाले उपचुनाव के कारण गरम हो गया है सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच इस सीट पर खबजे को लेकर रसा कशी तेज हो गई है भाशपा ने गंगा नारायन सिंग को अपने खेमे में शामिल कर साफ कर दिया है कि वो इस उपचुनाव को जीतने के लिए कोई कसर बाकी नहीं रखेगी गंगा नारायन वही शक्स हैं जिन्होंने दिसंबर 2019 में हुए चुनाव में आजसु उमिद्वार के रूप में 45,000 से अधिक वोट लाकर भाशपा के राजपलिवार की जीत का रास्ता रोक दिया था और जाममों के हाजी हुसेन अंसारी चुन लिये गए थे गंगा नारायन के इस वोट की पूझी ने ही भाशपा को उन्हें अपने खेमे में लाने के लिए मजबूर किया है मधोपुर में सत्ताधारी जाममों की ओर से दिवंगत हाजी हुसन अंसारी के पुत्र हफिजुल हसन चुनाफ में उतरेंगे और 25 मार्च को नमांकन करेंगे अब गंगा नारायन के पाटी में शामिल होने से ये स्पस्ट हो गया है कि वही भाशपा की तरफ से अफिजुल हसन के खिलाफ चुनावी रण में उतरेंगे लेकिन मधुपूर में जीत की राह भाशपा के लिए उतनी आसान भी नहीं है क्योंकि रोशपलिवार को नजर अंदाज करना भारी भी पड़ सकता है गंगा नारण और रोशपलिवार नामक दो पाटों के बीच से भाशपा अपनी जीत का रास्ता कैसे तै करती है ये देखना रोमान्चक होगा मधुपर उपचुनाव को लेकर भाशपा की इस नई चाल और इसके करण उसकी चुनावी संभावनाओं का विसलेशन करती अजात सिपाही समदाता दयनंद रोय की विसेश रिपोर्ट देश के बारह चोतर लिंगो में सर्वस्रेस्ट माने जाने वाले कामना लिंग बाबा वैधनात की नगरी देवखर जिले का मधुपर विधान सभाशित्र इन दिनों जहरखंड की सियासत के केंदर में है इसका कारण यहां आगामी सत्रह अपरेल को होने वाला उपचुनव है जिसमें सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच रोमांचक मुकाबले की जमीन तयार हो गई है सत्ता धारी छाममों की ओर से हफिजल हसन यहां से अपनी खिसमत आजमाएंगे जबकि भाशपा ने गंगा नाराण सिंग को अपने खेमे में लेकर साफ कर दिया है कि मधुपुर में भगवा जंडा फहरानी की जिम्मेवारी उन्हें ही दी जाएकी हफिजल हसन जहां अपने दिवंगत पिता हाजी हुसेन अंसारी की रोशनितिक विरासत को आगे बढ़ाने के लिए तैयार है वही भाशपा गंगा नाराण के सहारे मधुपुर में अपनी नाव पार कराने की जुगत में है जहां तक मधुपुर विधान सभाशेत्र के चुनाफ परिणाम का सवाल है तो ये हर चुनाफ में बदलता रहा है 2009 में हुए चुनाफ में जाममो के हाजी हुसन अंसारी ने जहरखन विकास मोर्चा प्रत्याशे शिवदत शर्मा को 20,000 से अधिक वोटों के अंतर से हराय था उस चुनाफ में भाश्पा ने अभिशेक आनंद च्छा को उतारा था जिन्हें 26,000 से अधिक वोट लाकर तीसरा स्थान मिला था 2014 में भाश्पा ने अभिशेक आनंद च्छा के स्थान पर रोच पलिवार को मैदान में उतारा उन्होंने जाममो के हाजी हुसन अंसारी को करीब 7,000 वोटों के अंतर से हरा दिया उस समय जाविमों प्रत्याशी 25,000 से अधिक वोट लाकर तीसरे नंबर पर रहे थे लेकिन 2019 में हाजी हुसन अंसारी ने रोच पलिवार को 23,000 से अधिक मतों के अंतर से पराचित कर 2014 का बदला ले लिया उस चुनाफ में हाजी हुसन अंसारी को 88,000 से कुछ अधिक वोट मिले थे जबकि रोच पलिवार को 65,000 से अधिक वोट मिले थे इस चुनाफ में आजसु ने भी अपना उमिदवाद उतारा था उसके प्रत्याशी गंगा नारायन सेंग ने 45,000 से अधिक वोट लाकर सभी को चौका दिया था गंगा नारायन को मिले वोट ने भाशपा की जीत का रास्ता रोक दिया था वही गंगा नारायन सेंग अब भाशपा के खेमे में शामिल हो गए हैं पिछले चुनाफ में मिले 45,000 से अधिक वोट उनकी पूंजी है जो हर हाल में उनके ही पास रहेंगे भाशपा द्वारा उन्हें अपने खेमे में शामिल करने के पीछे यही 45,000 वोटों का गणित है भ तो फिर मधुपूर को जीतने में कोई रुकावट नहीं आई की वैसे गंगा नारायन सेंग पिछले चुनाफ में भी भाशपा से टिकट के दावेदार थे लेकिन रोच पलिवार के कारण उन्हें टिकट नहीं दिया गया तब वो आजसू में शामिल हो गए और चुनाफ लड़ था गंगा नारायन सेंग को शामिल करा कर चुनाफ मेडान में उतारना भाशपा के लिए मजबूरी बन गई थी क्योंकि वो हर हाल में इस बार चुनाफ लड़ने के लिए तयार थे यदि इस बार भाशपा उन्हें नजर अंदास कर देती तो गंगा नारायन फिर उसकी रह में बाधा बन जाते। लेकिन भाशपा के लिए ये सब इतना आसान नहीं है। कहीं भाशपा के लिए भारी न पढ़ जाए। वैसे भाशपा नित्रुत को पूरा भरोसा है कि राचपलिवार पार्टी हित के खिलाफ नहीं जाएंगे। इन चुनोतियों से भाशपा कैसे निपटती है। ये देखने वाली बात होगी। इसके साथ ही उसके लिए जामुमों की मचपूद खिलेबंदी में सेंध लगाना भी आसान नहीं होगा। कारण चुनाफ से पहले ही हेमंध सोरेन ने हफिजल हसन अंसारी को मंत्री बना कर उनका कद बढ़ा दिया है। अब देखना ये है कि भाशपा की नईया गंगा नरायन पार लगा देंगे या फिर कोई नया गुल खिलेगा। आजाद सिपाही के विसेश में अभी इतना ही खबरों की और भी अधिक जानकारी के लिए आप पढ़ते रहिए अपना लोकप्रियदानिक अखबार आजाद सिपाही आप हमारे इस योट्यूब चानल को जरूर सब्सक्राइब करें आप हमारे फेस्बुक पेश को भी जर दूर लाइक करें चुड़े दहिए आजाद सिपाही के साथ धन्यफाद